So hello friend, welcome to my YouTube channel. तो कैसा आप सब? तो फ्रेंड आज का जो वीडियो है उसमें मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि आपकी जो गाड़ी है, जो आपकी कार है, उस क्या उसकी engine cleaning आप घर पे कर सकते हो, ये लाइक आप वॉश कर सकते हो कि गाड़ी तो आप वॉश करते ही हो, बट क्या हम इंजन वॉश कर सकते हैं घर पे या नहीं, ये हमें करना चाहिए या नहीं, ये सब चीज़ें इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ इन डिटेल, और आपको एक एक चीज़ें मैं अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा कि आपको इंजन घर पे क्लीन करना चाहिए या नहीं, ये सब चीज़ें। तो वीडियो एंड तक देखते रहिए। मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट अमान। बिना टाइम वेस्ट करके आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड, काफ़ी सारे लोगों की ये कमेंट्स आते हैं, काफ़ी सारे लोग ये बोलते हैं कि हम घर पे इंजन, हम कार तो वॉश करते ही है, तो साथ ही साथ हम engine cleaning उसी टाइम कर सकते हैं या नहीं। तो सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इंजन में काफ़ी सारे कंपोनेंट्स होते हैं, इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट्स भी वहाँ होते हैं। आप लाइक आपका ऑल्टरनेटर होता है, आपका फ्यूज़ बॉक्स होता है, और भी इलेक्ट्रिकल जो भी है कनेक्शंस वहाँ आपके होते हैं। तो ऐसे में अगर आप घर पे वॉश करते हो, अगर जो भी है आप आपके पाइप से जो भी जैसे भी आप वाटर उसके ऊपर स्प्रे करते हो, तो हो सकता है कोई आपकी इलेक्ट्रिकल प्रॉब्लम आपकी ख़राब हो जाए, कहीं पानी चला जाए और कोई चीज़ आपकी वहाँ डैमेज हो जाए। ये सब चीज़ें वहाँ हो सकती है, चांसेस हो सकते हैं। अगर आप प्रेशर वॉशिंग करते हैं तो उसमें हो सकता है कि गलत आपका प्रेशर वहाँ पड़ जाए, कोई चीज़ वहाँ ख़राब हो जाए, तो उस केस में भी यहाँ आपकी जो चीज़ें हैं गाड़ी की वो ख़राब हो सकती है। कहीं अगर पानी चला गया इंजन में तो और बड़ी प्रॉब्लम वहाँ हो सकती है। तो इसका आंसर ये है कि नहीं, बिल्कुल भी नहीं, आप घर पे वॉश ना करें। अगर करते भी है, अगर आपको पता है किस तरह से क्लीनिंग की जाती है अच्छे से, तो आप कर सकते हो बिल्कुल। बट एक चीज़ आपको माइंड में रखना है, अगर आप घर पे वॉश करते हो जो भी आपका इंजन है, तो आपको पाँच से दस किलोमीटर आपकी गाड़ी रन कराना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वो आफ्टर वॉशिंग अगर आप वॉश करते हो तो ऐसा नहीं कि आपने वॉश कर लिए, जहाँ भी आपकी गाड़ी जो जहाँ भी आपकी गाड़ी खड़ी है वहाँ आपने अच्छे से जो भी है इंजन अच्छे पानी वानी मार के वॉश कर लिए और वैसे ही छोड़ दिया, आपके जो बोनट है उसे बंद करके वैसे ही आपने छोड़ दिया गाड़ी। तो ये ऐसे में बिल्कुल आपको नहीं करना है, ये सब चीज़ें नहीं करना है। अगर आप वॉश करते हो तो आपको ये माइंड में रखना है कि आपकी जो गाड़ी है वो पाँच से दस किलोमीटर रन कराना है या ऑन करके तो रखना ही है कुछ देर, यानी आप ये पकड़ लो पंद्रह से बीस मिनट आपको गाड़ी ऑन करके वहाँ रखना है। अगर आप वहाँ नहीं रखते हो तो हो सकता है आपके इंजन में कहीं ब्लॉकेज हो जाए, कुछ चीज़ कंपोनेंट ख़राब हो जाए, ये सब चीज़ें, क्योंकि पानी कहीं भी हो सकता है, कहीं भी आपका स्टोर हो सकता है, कहीं भी जम सकता है। वहीं अगर आपका इंजन रन हो तो जो भी है आपके इंजन की हीट, वो हो सकता है जो भी आपका पानी है उसे वेपर के फॉर्म में वो उड़ा दे, जो भी है उसको मतलब अच्छे से कर दे। तो जब भी आप अगर इंजन वॉश करते हो आपकी कार का, तो आपको जो गाड़ी है अगर कम से कम अगर आप नहीं चला सकते हो तो ऑन करके रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर चला सकते हो तो प्लीज़ आप चार से मिनिमम चार से पाँच किलोमीटर तो आप रन कराओ अपनी गाड़ी को, जो भी अच्छा रन उसको कराओ, उसके बाद लाके आप रख सकते हो। क्योंकि ऐसे में क्या होता है, अगर कहीं पानी रुका हो तो जो इंजन की हीट होती है उससे वो स्टीम बन के उड़ सकता है। जहाँ भी अगर कोई कॉर्नर पे जमा हो, पानी कहीं भी जम सकता है, आपको पता भी नहीं रहेगा, बट वो कहीं भी जम सकता है। लाइक अगर स्पार्क प्लग पे भी पड़ गया, स्पार्क प्लग के अंदर अगर चला गया तो वहाँ आपका इंजन में प्रॉब्लम हो सकती है ऐसे। तो ये अवॉइड करो। अगर पहले तो ये अवॉइड करो कि आप घर पे वॉश ना करो। अगर आपको टेक्निक पता है तो घर पे आप वॉश कर सकते हो, बट आपको कुछ रन कराना है या गाड़ी को ऑन करके रखना है। तो ये दो मेथड थे कि पहला तो आप वॉश ना करें, दूसरा अगर आपको आता है तो वॉश करने के बाद आपको गाड़ी कुछ देर तक रन कराना है। अब मैं तीसरा मेथड बताता हूँ कि अगर आपको वो आपका जो इंजन है वो काफ़ी ज़्यादा गंदा भी हो गया है और आपको टेक्निक भी नहीं पता है किस तरह से वॉश किया जाता है, तो यहाँ सबसे ईजी मेथड ये है, जो भी आपके लोकल मैकेनिक है आप उसके पास जा सकते हो, आप बोल सकते हो जो भी है पूरी engine cleaning कराना है, इंजन वॉशिंग कराना है। या फिर आप जो आपके वॉशिंग सेंटर होते हैं, जो कार वॉशिंग सेंटर, तो आप वहाँ भी जा सकते हो। उनको कुछ टेक्निक्स पता होती है जिस वजह से ऐसा है कि वो आपको बहुत अच्छे से इंजन क्लीन करके देंगे और कोई प्रॉब्लम भी नहीं आएंगी, जो भी है कहीं भी ब्लॉकेज नहीं होगा वाटर का, और कोई भी आपको मतलब ECU भी होता है वहाँ पे तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी, ऑल्टरनेटर भी होता है, ये सब इसके ऊपर कहीं भी पानी नहीं पड़ेगा, उनको कुछ टेक्निक्स होती है और जो भी है वो अच्छा बचा के आपकी जो इंजन है उसे अच्छा नीट एंड क्लीन कर देते हैं। तो ये थर्ड मेथड है। आपको अगर टेक्निक नहीं भी पता है तो आप कहीं जा सकते हो, जो भी है थोड़ा मिनिमम अमाउंट देके सिर्फ और सिर्फ इंजन भी आप क्लीन करा सकते हो। ज़रूरी नहीं कि आपकी पूरी कार ही आप वॉश कराओ, आप सेपरेट इंजन भी वॉश करा सकते हो जो भी मिनिमम अमाउंट देकर, अगर आपको लग रहा है कि इंजन काफ़ी ज़्यादा गंदा हो गया है तो। क्योंकि मैंने ये सब चीज़ें देखा हूँ, ट्राई किया हूँ, इस वजह से मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसी प्रॉब्लम आ सकती है अगर आप खुद इंजन क्लीन करते हो तो। सो फ्रेंड, आशा करता हूँ ये सब चीज़ें आपको अच्छे से समझ गई होंगी। कुछ अगर नहीं समझता है तो वही आप कमेंट कर सकते हो, मैं आपको रिप्लाई देने की कोशिश भी करूँगा। और अगर आप चाहते हो तो कोई टॉपिक पर वीडियो बनना चाहिए, कुछ क्रिएट होना चाहिए, तो वो भी आप कमेंट कर सकते हो इस वीडियो के नीचे, और वो मैं आपका कमेंट जो है पिक करूँगा, उसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो भी हम क्रिएट करेंगे। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए गुड बाय।